हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मेरे नए वीडियो में आप लोग का स्वागत है और इस वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है दोस्त। इस वीडियो का अंत तक बने रहिएगा और अच्छा लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए आज का वीडियो हम लोग क्या कर रहे हैं, देख सकते हैं। फंसा जाल खरीदे थे और नदी में गए थे मछली फंसाने, लेकिन फंस गया सांप और बहुत सारा सांप फंस गया था। एक भी मछली नहीं फंसा था दोस्त। कुछ सांप मर गया था और कुछ ज़िंदा था। लेकिन सबसे पहले हमने ज़िंदा सांप को निकालना शुरू किया। बहुत अच्छी तरह से निकाला ताकि सांप नहीं मरे, सांप को नुकसान नहीं हो। देख सकते हैं, और जाल भी नहीं फटे, बल्कि बहुत अच्छी तरह से उसका पूंछ को हमने पैर से दबाया और अच्छी तरह से जाल से सांप को निकाल रहे हैं। देख सकते हैं किस प्रकार हम जाल से सांप को अलग कर रहे हैं। देखिए डर भी लग रहा था दोस्त का, मुंडी को पकड़े हुए थे ताकि सांप हमें ना काटें। देख सकते हैं किस प्रकार जाल को जाल से निकाल लिए सांप को। देखिए ये नज़ारा बहुत अच्छा लग रहा है दोस्त। और देख सकते हैं ये मरा हुआ सांप को फिर से हमने निकाल रहा है ताकि इस जाल ना फटे, सही सलामत रहे। सांप तो खुद मर चुका है दोस्त, अपने आप मर चुका है, इसमें बच के फंस के। देखिए ये सांप तो आसानी से निकाल लिए इसको। हम लोग का जाल भी हल्का फुल्का फट गया दोस्त सांप निकालने चक्कर में। जाल नुकसान है, नया जाल खरीदे थे। मछली खाएंगे बोले अब तो सांप खाना पड़ेगा आज। मछली एक भी नहीं बचा। देख सकते हैं सांप खुद अपने आप कट गया है जाल से। इसको छुड़ाना बहुत मुश्किल हो रहा है। देखिए अब लोग को कैसा लग रहा है दोस्त, ज़रूर कमेंट में बताइएगा ये वीडियो। देखिए किस प्रकार कट गया है सांप। देखिए मुंह में, इसका मुंह में फंस गया है जाल, शरीर में फंस गया है। किस प्रकार दांत में फंस गया है। हमने निकाल रहे हैं सांप को, निकाल लिए, दूसरा सांप निकाल लिए। देखिए अब तीसरा सांप को निकालेंगे, उसको फेंक दिए। अब देखिए और एक सांप, देखिए कुछ सांप को तो हम लोग वीडियो नहीं बनाए, पहले निकाल चुके थे। देखिए तीसरा सांप निकाल रहे हैं, ये तो बहुत आसान से निकल रहा है। देखिए जब मुंह निकला तो सांप बहुत आसान से निकल जाएगा दोस्त, देख सकते हैं। देखिए दोस्त आज तो मछली तो सर दोस्त खाने के लिए नहीं मिलेगा, सांप ही खाना पड़ेगा। देखिए मरा हुआ।